Welcome friends to our channel CA Dreams. तो इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए आपका registration validity in new course. जब आपको ऐसे ऑटोमेटिकली आपको कन्वर्ट कर देता है न्यू कोर्स में, ठीक है, विदाउट फीस, तब आपका जो वैलिडिटी है वो क्या होगा, इस बार ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक है और आपको इसको बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं CA Foundation. तो CA Foundation में क्या होगा, आपका जो वैलिडिटी है फोर इयर्स होगा कन्वर्जन के बाद में, ठीक है। और ये फोर ईयर ख़त्म होने के बाद आपका रिवैलिडेशन का रिक्वायरमेंट है वो अलाउड नहीं है। इसका ये मतलब है कि आपको वापस से री रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक है, आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना होगा फाउंडेशन को। अगर आप फोर ईयर में पास नहीं कर पाते हैं किसी कारण से, या आप एग्ज़ाम नहीं दे पाते, सिर्फ रजिस्ट्रेशन करा के रख लेते हैं, तो अगर ये फोर ईयर आपका ख़त्म हो जाता है रजिस्ट्रेशन से, तो आपको रिवैलिडेशन का कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास में, आपको वापस से रजिस्ट्रेशन कराना होगा। तो ये रहा CA Foundation का। सेकंड आता है आपका CA Inter का, ठीक है। CA Inter के केस में क्या होगा, जब आप कन्वर्ट होते हैं तो फाइव इयर्स के लिए आपको कन्वर्ट किया जाता है। जब ये फाइव इयर्स खत्म हो जाता है, पास नहीं कर पाते हैं या किसी कारण से मैनेज नहीं कर पाते हैं, तो आपको एक चांस और देता है उसको रिवैलिडेट करने का, ठीक है, न्यू स्कीम में। तो टोटल आप यहाँ पे टू टाइम्स कर सकते हैं, मतलब टेन ईयर्स तक आप इसको चला सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। अगर आप इस टेन ईयर्स में पास नहीं कर पाते हैं तो आपको री रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक है। अब आइए CA Final. CA Final में क्या है, आपको टेन ईयर्स का वैलिडिटी मिलता है जब आप कन्वर्ट होते हैं, जब आपको ऑटोमेटिकली कन्वर्ट किया जाता है from old course to new course, तो आपको टेन ईयर्स का टाइम दिया जाता है वैलिडिटी। उसके बाद आप हर दस साल में उसको रिवैलिडेट करवा सकते हैं। यहाँ पे आपको हर साल ऑप्शन दिया गया है कि आप रिवैलिडेट करवा सकते हैं। तो अगर हम इसको हम लोग समरी में देखें, सम अप करें, तो CA Foundation को सिर्फ फोर ईयर मिल रहा है, ठीक है, कन्वर्ट होने के बाद में। CA Inter को इन टोटलिटी टेन ईयर्स मिल रहा है, फाइव प्लस फाइव, ठीक है, फाइव आपको पहले मिल जा रहा है, फाइव आपको अगर आप वो पाँच साल को भी क्रॉस कर दे रहे हैं तो आपको एक बार और ऑप्शन दे दे रहा है रिवैलिडेट कराने का। अगर आप तब भी नहीं पास कर पा रहे किसी कारण से, तो फिर आपको री रजिस्ट्रेशन कराना होगा, आपको फ्रेश से रजिस्ट्रेशन कराना होगा, मतलब सारा का सारा जो प्रोसेस है वो एकदम नया से स्टार्ट होगा, ठीक है। और अगर आप CA Final में हैं तो आप रिवैलिडेशन करवा सकते हैं। टाइम लिमिट टेन ईयर्स है, हर टेन ईयर्स में, मैंने एवरी टेन ईयर्स में आप उसको रिवैलिडेट करवा सकते हैं। तो होप सो ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहा होगा आपके लिए, तो आप बने रहें हमारे साथ। और भी अगर कोई टॉपिक्स है, हमारे पास बहुत सारा टॉपिक हम उसको प्रिपेयर करने के लिए डाल रखे हैं, वो प्रिपेयर हो रहा है, तो जैसे जैसे रेडी होते जाएगा हम लोग वीडियो डालते जाएंगे। अगर आपको भी कोई स्पेसिफिक वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइए हम लोगों को, तो हम लोग उस पर भी वीडियो लाने की भरपूर चेष्टा करेंगे। Thank you friends.